हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करने वाले हैं टीचिंग डेमोन्स्ट्रेशन के बारे में कि आप कैसे किसी topic को चूज करेंगे। मैं खास तौर से बात कर रही हूँ PRT lesson plan की। देखिए, मैं TGT और PGT की बात इसलिए नहीं कर रही हूँ कि वह सब्जेक्ट ओरिएंटेड होता है, आपका एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट होता है। जैसे TGT के लिए और PGT के लिए आपके अपने सब्जेक्ट होते हैं, आपको उसी सब्जेक्ट से topic को चूज करना होता है। लेकिन यह उनके लिए इम्पॉर्टेंट है, अगर PRT और TGT PGT के लिए भी यह वीडियो इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि उन्हें कैसे topic चूज करने हैं उसमें यह वीडियो उनकी हेल्प करेगा। लेकिन सब्जेक्ट कौन सा चूज करना है, topic कौन सा चूज करना है और किस क्लास के लिए पढ़ाना है, उसके लिए यह PRT के लिए बहुत ही हेल्पफुल वीडियो होगी। मेरा पूरा विश्वास है कि यह वीडियो देखने के बाद आपकी पूरी जो भी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है ना कि हम कौन सा लेसन प्लान लें, मॉडल ले जाएं कोई, या फिर क्या हम TLM ले जाएं, टीचिंग लर्निंग मटेरियल हम क्या ले जाएं पढ़ाने के लिए, ये सारे कन्फ्यूजन्स आपके दूर हो जाएंगे इस एक वीडियो में। तो प्लीज़ ये वीडियो पूरी देखना, ठीक। अगर वीडियो शुरू कर रहे हो तो पूरी देख लेना ताकि सारे कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएं। और अगर फिर भी कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे ज़रूर बताना। तो चलो हम शुरू करते हैं इसको। देखो, जब पढ़ाना होता है, क्लास में आपको पढ़ाना होता है तो आपके पास एक पर्टिकुलर क्लास होती है, लेकिन जब आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हो तो आपको एक क्लास खुद ही चूज करनी होगी कि आप किस क्लास के लिए demo के लिए तैयारी करोगे, लेसन प्लान आप किस क्लास के लिए बनाओगे। सबसे पहले आपको क्लास चूज करना होता है, सेकंड थिंग आपको subject चूज करना होता है, और उसके बाद आपको चूज करना होता है कि उसमें से कौन सा हम topic पढ़ाएं। आया समझ में? आपको सबसे पहले ध्यान देना है कि आप किस क्लास को पढ़ाओगे, उसके बाद किस सब्जेक्ट को लोगे और उसके बाद किस topic को लोगे। बहुत ही कम सब्जेक्ट हैं और क्लासेज भी सिर्फ 5 क्लासेज हैं, 1 to 5। Subject की बात करें तो हिंदी है, इंग्लिश है, मैथ है, EVS है, ठीक, यही 4 चीज़ें हैं और कुछ है नहीं। जैसे कि अगर हम CBSE board की बात करें, जो APS की बात करें तो CBSE board है ना, तो CBSE board में GK भी होता है और कंप्यूटर भी होता है। बट इसे आप बिल्कुल मत चूज करना। अगर मेरी मानो तो ये चीज़ें आप तभी चूज करना जबकि आपने कंप्यूटर से ग्रेजुएशन किया हो या कंप्यूटर से आपका सब्जेक्ट हो और फिर भी आप PRT में गए हो, तो ही आप कंप्यूटर चूज करना। चलो ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं, हम अब डिटेल में बात करते हैं इसके बारे में। हम क्लास और सब्जेक्ट की, तो देखो क्लास 1 और 2 में 3 सब्जेक्ट्स हैं, इंग्लिश, हिंदी और मैथ।
क्लास 1 और 2 या फिर अगर हम प्राइमरी स्कूल्स की बात करें तो वहाँ पर जो टीचिंग होती है वह पूरी तरह से एक्टिविटी बेस्ड होती है। एक टीचर का नॉलेज भले ही कम हो बट पेशेंस और एक्टिविटी उसके अंदर पूरी भरपूर होनी चाहिए। तो अगर हम क्लास 2 की बात करें तो सिर्फ हमारे पास 3 सब्जेक्ट होते हैं, इंग्लिश, हिंदी और मैथ के, और तीनों ही बिना एक्टिविटी के नहीं हो सकते। मैथ की बात करें तो बिना TLM के या बिना व्हाइट बोर्ड, चॉक, डस्टर या ये करें मार्कर, तो इसके बिना मैथ आप नहीं पढ़ा सकते, ठीक। अब आप देख लो क्या लिमिट्स हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको चूज करना है कि आप कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाना चाहोगे। क्लास 3rd, 4th और 5th की बात करें तो CBSE board में कंप्यूटर और साइंस भी जुड़ जाता है। NCERT में यही है, इंग्लिश है, हिंदी है, मैथमेटिक्स, EVS है, जिसमें कंप्यूटर और GK दोनों भी जोड़ दिए जाते हैं 3rd, 4th और 5th में, ठीक है। देखो तो अगर हिंदी और इंग्लिश की बात करें तो यह तो हो जाती है हमारी पूरी तरह से टीचिंग ऐसी करानी है जो पोएम है और स्टोरीज हैं उनके बेस पे, और ग्रामर है, इन तीनों चीज़ों को पढ़ानी है। मैथमेटिक्स की बात करें तो यह बिना मतलब TLM के बिना तो ये बिल्कुल आप सही ढंग से नहीं पढ़ा पाओगे, TLM इसमें ज़रूरी हो जाता है। EVS की बात करें तो मैप ज़रूरी हो जाता है, मैप चाहिए, या कुछ भी पढ़ा रहे हो तो आपको उसे बच्चों से जोड़ना हो जाता है, तो कुछ पिक्चर्स चाहिए तभी आप इसको पढ़ा पाओगे। और कंप्यूटर और GK तो मैं कहूँगी कि इसको आप छोड़ ही दो, इसको बिल्कुल चूज ना करना कि आप इंटरव्यू पैनल के सामने जाके और कंप्यूटर और GK पढ़ाओ, ठीक है, तो इसको छोड़ दो। बाकी ये टॉपिक्स आपके पास बचते हैं पढ़ाने के लिए, ठीक है। तो देखो अब मैं एक बार बात करूँ इनकी इंग्लिश की और हिंदी की, जहाँ पढ़ानी है पोएम, स्टोरी और ग्रामर। अब मैं अगर बात करूँ ग्रामर की तो एक चीज़ समझो कि ग्रामर क्लास 1 से लेकर क्लास 12 तक है, ठीक, सेम ग्रामर है, सेम है, मतलब अगर नाउन प्रोनाउन है, काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस जो हुए हैं तो वे वही उतने ही रहते हैं, ना बढ़ते हैं ना घटते हैं, लेकिन उसका दायरा बढ़ जाता है। तो आप क्लास 1 और 2 में भी नाउन है, समझ रहे हो, क्लास 1 और 2 में भी नाउन है, और क्लास 4 और 5th में भी नाउन है, और क्लास 10th में भी नाउन है, और क्लास 12 का आप बोर्ड का एग्जाम देते हो उसमें भी नाउन है। समझ में आया? तो आप अगर ग्रामर ले रहे हो पढ़ाने के लिए, बिल्कुल आप ग्रामर ले सकते हो, पढ़ा सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको मार्कर चाहिए होगा। बिना मार्कर के, बिना बोर्ड के आप ग्रामर कैसे समझा पाओगे क्लास 1 के बच्चे को? तो क्लास 1 और 2 के लिए मैं ये प्रीफर करती हूँ कि ग्रामर ना पढ़ाओ। इंटरव्यूअर के सामने, इंटरव्यू पैनल के सामने आप ग्रामर ना पढ़ाओ। जब आपका इंटरव्यू हो उस समय आप प्रीफर करो पोएम्स को या स्टोरीज को, अगर क्लास 1 या 2 के लिए आप पढ़ाने जा रहे हो तो। ठीक ऐसे ही मैथमेटिक्स भी, अगर आप ऐसा कोई TLM ले लो जो आपके आसपास ही हो तो फिर आप मैथमेटिक्स को चूज करो, ठीक। वरना अगर घर से TLM लेकर जाना है तो फिर मैथमेटिक्स को चूज मत करो। मैथ की सबसे खास ये बात है कि इसका TLM हमारे चारों तरफ बिखरा हुआ है, बस हमें उसको देखना होता है, उसको समझना होता है और वो दिखाना होता है। क्योंकि देखो जो टीचिंग होती है बच्चे की वह कैसी होती है, उसके चारों तरफ उसको दुनिया से जोड़ना है, ठीक है। बच्चे का जो क्लास में आप पढ़ा रहे हो वो कैसे पढ़ाना है कि वह दुनिया से जुड़ सके, अपने समाज से जुड़ सके, ठीक है। तो इसलिए हमें जो TLM लेना होता है वह कैसा लेना होता है, जो हमारे आसपास हो। तो मैं प्रीफर करती हूँ अगर क्लास 1 और 2 के लिए आपको पढ़ाना है, लेसन प्लान अगर क्लास 1 और 2 के लिए बना रहे हो आप, तो पोएम्स लो, स्टोरीज लो और मैथमेटिक्स लो, ग्रामर को मत लो, ठीक। अब आ जाते हैं हम क्लास 3, 4 एंड 5। जैसे कि मान लो मैं मना कर रही हूँ, आपको शायद ये लग रहा होगा ग्रामर मना क्यों कर रही है, तो देखो जैसे कि अगर मुझे नाउन ही पढ़ाना हो तो मैं क्या बच्चे से अगर क्वेश्चन करूँगी। अब क्लास 1 का बच्चा काफ़ी देर तक एक चीज़ को याद नहीं रख पाएगा, वह थोड़ी देर बाद भूल जाएगा। तो हमें उसे बोर्ड पे लिखना होता है या फिर कोई चित्र बनाना पड़ता है। जैसे कि हमें पढ़ाना, मैं उसे बच्चे से पूछूं who is your best friend बेटा, सॉरी <laughs> मतलब who is your best friend, तो वह कुछ रिप्लाई करेगा। तो इसमें क्या करना होगा, मुझे उसे बोर्ड पे लिख देना होगा कि हाँ वह उसका बेस्ट फ्रेंड है। अब मैं पूछूं which book you like, ठीक है, या फिर कोई भी क्वेश्चन करो तो मुझे उसे बोर्ड पे लिखना होगा और उसके बाद मुझे ये बताना होगा कि मतलब तुम्हारा जो दोस्त का नाम, मतलब जैसे कि मुझे 4-5 अगर नाम मैंने उस पर लिखे तो अब मुझे बताना है कि साहिल, रोहन, हिमालय वगैरह, these are the name और this name are called the noun, okay. तो इसके लिए मुझे उसे लिखना पड़ेगा। अब आप इंटरव्यू पैनल के सामने जा रहे हो तो वहाँ पे आपके पास बोर्ड नहीं है, ओके। तो ऐसे में अगर बोर्ड है वहाँ पर अवेलेबल हो जाता है तब तो आप ग्रामर पढ़ा सकते हो, बट अगर बोर्ड मार्कर वगैरह अवेलेबल नहीं हो सकते हैं तो फिर आप ग्रामर को प्रीफर मत करो। तब आप पोएम्स पढ़ाओ, स्टोरीज पढ़ाओ और मैथमेटिक्स, इसके लेसन प्लान बनाओ। और वहाँ पर क्या अवेलेबल होगा क्या नहीं होगा ये तो आपको अभी से पता नहीं है, तो इसलिए आप प्रीफर करो कि पोएम्स पढ़ाओ, स्टोरीज के लिए लेसन प्लान बना लो या फिर मैथमेटिक्स के लिए बना लो।
और इन सब की जो TLM है ना वो आपके आसपास बिखरे हुए हैं, बस आपको देखना है एक बार उधर। अब आते हैं हम क्लास थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ पे। यहाँ भी इंग्लिश हिंदी है, पोएम है, स्टोरीज है, ग्रामर है। तो इसमें से भी आप जो सेलेक्ट करो तो पोएम और स्टोरीज को सेलेक्ट करो। और जब हम बात करें मैथमेटिक्स की तो यहाँ पर भी आप मैथमेटिक्स को सेलेक्ट कर सकते हो। मैथमेटिक्स को तभी सेलेक्ट करना जब आपने 1-2 साल छोटे बच्चों को मैथमेटिक्स पढ़ाया हो। देखो, अगर आपने 7th और 8th और इंटर वालों को मैथमेटिक्स पढ़ाया है और अब आपको PRT में क्लास 1 और 2 और 3, 4, 5 को मैथमेटिक्स पढ़ाना है तो तभी प्रीफर करना जब आपने कुछ दिनों ही सही अगर आपने इसको पढ़ाया हो, ठीक है, तभी इसको प्रीफर करना, क्योंकि तभी आपको ना एक्टिविटी करके दिखानी होगी बच्चे के सामने, आपको एकदम बच्चा बनना पड़ेगा इसको पढ़ाने के लिए। तो अगर आप ऐसा कर सकते हो, इतने एकदम नीचे आ सकते हो, उतना नीचे हाई लेवल पे, जैसे कि आप सिर्फ इसलिए मैथमेटिक्स मत लेना कि आपका ग्रेजुएशन में मैथमेटिक्स था या फिजिक्स था वगैरह तो आप मैथमेटिक्स पढ़ा सकते हो। देखो, अगर आप उतना एकदम बच्चे के लेवल पे आ सकते हो तो फिर मैथमेटिक्स को चूज करना, समझ में आया। पोएम स्टोरेज आप प्रीफर कर सकते हो, EVS भी आप प्रीफर कर सकते हो। तो EVS के लिए वही चैप्टर सेलेक्ट करना जो आपके आसपास से जुड़ा हो, ठीक है, बिल्कुल आसपास से हो, उसमें मैप की ज़रूरत ना पड़े। बच्चे के बारे में अगर आप बात करो तो उसके घर परिवार के बारे में बात कर सको, उसको आप चूज करना, या कहानी की तरह बता सको तो आप चूज करना। जैसे कि अगर हम EVS की बात करें, अगर आप पॉन्ड सिस्टम ही, अगर पॉन्ड है उसमें तालाब के बारे में एक चैप्टर है, तो अगर आप मान लो उसको ले रहे हो तो बच्चा तालाब वगैरह तो बच्चे ने देखे हैं, ठीक, तो आप उससे बात कर सकते हो। लेकिन अगर शहर का बच्चा जिसने तालाब देखा ही नहीं है, आपको क्या बताएगा वो, सोचो क्या बता सकता है। तो इसलिए आपको वहाँ पर TLM की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसलिए EVS को वही टॉपिक चूज करना जो बच्चे ने घर पे देखे हों, अपने अगल बगल में देखे हों, या स्कूल में वह इन्वायरमेंट हो जो बच्चे ने स्कूल में ही उस चीज़ को देखा हो, वही EVS के लिए आप चूज करना, ठीक है। अब आ जाते हैं कंप्यूटर और GK। तो मैंने इसको पहले ही कहा कि इसको छोड़ दो, कंप्यूटर बिना दिखाए नहीं हो सकता, उसको पार्ट्स भी कंप्यूटर के हैं ना तो आपको दिखाने पड़ेंगे तभी आप कर पाओगे। अगर हम GK की बात करें तो किस लेवल का GK होता है, थर्ड फोर्थ फिफ्थ में, अगर आप उसको देख लो, अगर आपको लगता है कि हाँ आप उसके बारे में उनके बारे में बता सकते हो तो फिर लेना, नहीं तो फिर इसको स्किप कर देना, ठीक है। अब यही इतना है, अगर आप देख लो इसको। अब TLM की हम बात करें तो आपको कैसा TLM use करना चाहिए इंटरव्यू बोर्ड के सामने। देखो, ऐसा TLM जो उस क्लास में अवेलेबल हो, मतलब जिस रूम में आप हो ना, किसी भी रूम में जो एक बेसिक चीज़ें होती हैं, जैसे फ़ैन हुआ, टेबल, चेयर, दरवाज़ा, खिड़की, ये सब चीज़ें जो सबसे बेसिक चीज़ें होती हैं वह हर रूम में प्रेजेंट हो। एक जब खाली भी रूम हो तो उस खाली रूम में भी इतनी चीज़ें प्रेजेंट होती हैं। पेन, पेंसिल, कॉपी, बैग, ये सारी चीज़ें, बॉटल, तो ये सारी चीज़ें जो क्लास में अवेलेबल हो। किसी भी क्लास में आप जाओ, एक एज्यूम करो कि क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं क्लास में, वो चीज़ें सबसे पहले प्रीफर करना। अगर आप इंटरव्यू बोर्ड के सामने जब आप जाओ तो वहाँ पर क्या हो सकता है, तो सबसे पहले नंबर पे आप TLM के बारे में वही चीज़ें रखो जो आपको क्लास में अवेलेबल हो, ठीक है। सेकंड थिंग, वे चीज़ें जो हमारे आस पास दिखती हैं, हमेशा दिखती हैं, जैसे कि पेड़ पौधे, मम्मी पापा, घर के लोग, सड़क, जानवर, कुछ जानवर जो ऐसे आसपास होते हैं, ठीक है, ऐसे जानवर जो जैसे पेट्स हो गए या हमारे आसपास के जो जानवर हैं उनको देखो, ठीक, उनका एग्जाम्पल आप ले सकते हो TLM के दौरान। और तीसरा, फैमिलियर टू स्टूडेंट्स, जो जिस क्लास के हैं बच्चे उनसे जो फैमिलियर हो ऐसे चीज़, जैसे कि बच्चे मूवी देखते हैं तो आप मूवी के बारे में बात कर सकते हो बच्चों से, उनके किसी पार्ट से, मूवी के किसी पार्ट से जोड़ के आप पढ़ा सकते हो, या फिर किसी ऐसी चीज़ से जोड़ो जो बच्चे के आसपास हो, जैसे उसकी फैमिली, अगर EVS पढ़ा रहे हो तो उसकी फैमिली से बातों को जोड़ सकते हो, ठीक। तो यहाँ से आप तीसरे नंबर पर आप इसको रखो, ठीक है। तो जब आपको TLM use करना हो तो TLM आपके हाथों में नहीं होना चाहिए, आपके माइंड में होना चाहिए, और ऐसा होना चाहिए जो बच्चे के माइंड से कंसर्न करे, उससे जुड़ा हुआ हो, ठीक है, उसे आप ज्वाइन करो। बात करें अगर हम मॉडल की, तो मॉडल, पिक्चर और मैप, तो यह इंटरव्यू के लिए बहुत सही नहीं होता है। आपके लिए इंटरव्यू पैनल के सामने सबसे सही ये तीनों चीज़ें होती हैं, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है तो आप मॉडल, पिक्चर या मैप अपने साथ लेकर जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन वह मॉडल और पिक्चर या मैप भी ऐसा होना चाहिए जो बिल्कुल बच्चे को जोड़ सके, आपस में जोड़ सके। जैसे अगर हम इंडिया का मैप क्लास 1 या 2 के बच्चे को दिखाएं तो उसके लिए वो बहुत ज़्यादा प्रासंगिक नहीं होगा, ठीक। तो आप ये सब चीज़ें मत ले जाना। हाँ, उससे जैसे कि अगर हम बात कर रहे हैं राउंड शेप की, जैसे मैथ में हम क्लास 1 के बच्चे को राउंड शेप पढ़ाना है तो हम उससे बात कर सकते हैं What ate you in your breakfast, तो कोई बच्चा आंसर दे सकता है रोटी, पराठा, एनीथिंग समथिंग, ब्रेड स्लाइस, कुछ भी। तो आप उन सबसे शेप बता सकते हो, ठीक है। What is the shape of your plate, what is the shape of your book, what is the shape of your bag, what is the shape of your pen, what is the shape of your bottle, what is the shape of your bottle cap, ठीक। तो इन सब चीज़ों से आप जोड़ो बच्चे को जो बच्चा रोज देखता है। What is the shape of coin, तो इस तरह से आप पढ़ाओ मैथमेटिक्स या कुछ भी। ऐसा मत ले जाओ जो बच्चे ने बहुत दूर से देखा हो या फिर कभी देखा ही ना हो। आप उन सब चीज़ों को ले जाओगे तो बच्चा बहुत जल्दी उनके साथ जुड़ नहीं पाएगा। I hope आपको ये अब समझ में आ जाएगा कि आपको कौन सा subject चूज करना है, कौन सा क्लास चूज करना है और कौन सा topic आपको चूज करना है अपने इंटरव्यू के लिए। अगर फिर भी कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप, कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो। Thank you for watching my video. अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.